Hello guys, welcome to my channel. Guys, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि नीट एग्ज़ाम के लास्ट महीने में आप लोगों को आकाश कोचिंग के कौन से टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करना चाहिए और किस टेस्ट सीरीज़ के क्वेश्चन को लगाना चाहिए। क्योंकि काफ़ी बच्चे कमेंट कर रहे थे कि भैया आप एक बार बता दीजिए कि आकाश कोचिंग के कौन से टेस्ट सीरीज़ हम लोग के लिए ज़्यादा बेहतर पड़ेगा, क्योंकि आकाश में कई टेस्ट होते हैं, अलग-अलग लेवल पे टेस्ट होते हैं। कुछ टेस्ट होते हैं जो केवल टॉपर के लिए होता है, जिनका एवरेज हर टेस्ट में छः सौ, साढ़े छः सौ प्लस आता है, छः सौ अस्सी प्लस आता है, सात सौ बीस आता है। कुछ टेस्ट नॉर्मल बच्चों के लिए होता है, एवरेज बच्चों के लिए होता है, जिनका नॉर्मली साढ़े पाँच सौ, छः सौ, साढ़े छः सौ के बीच में रहता है। कुछ टेस्ट होते हैं जो कि नॉर्मल होता है, सभी को देना पड़ता है। आज की इस वीडियो में मेनली मैं आकाश के चार टेस्ट सीरीज़ के बारे में बात करूंगा। पहला है AIATS, जिसका फुल फॉर्म होता है all India Aakash test series. दूसरा होता है NBTS, इसमें लिखा नहीं है लेकिन ये होता है NBTS, जिसका फुल फॉर्म होता है N C R C, N C R T based test series. तीसरा होता है टी बोलते हैं इसे कंप्लीट सिलेबस टेस्ट। उसके बाद एक और टेस्ट होता है जिसे बोलते हैं FTS, fortnightly test series. तो ये अलग-अलग लेवल हैं, जिसमें से सबसे कॉमन टेस्ट सीरीज जो होता है वो AIATS होता है। आकाश में पढ़ रहे हर बच्चे इस टेस्ट को देते हैं, चाहे वो एवरेज बच्चे हों, चाहे नॉर्मल बच्चे हों, या फिर चाहे टॉपर्स हों। ये एग्जाम, ये टेस्ट सबके लिए होता है। ये टेस्ट स्टार्टिंग से ही होता है। अगर आप कोचिंग में एडमिशन लेते हैं, जिसमें से पाँच, लगभग चार पाँच टेस्ट आपको क्लास इलेवेंथ के होंगे चैप्टर वाइज, उसके बाद चार पाँच टेस्ट आपका ट्वेल्थ का होगा चैप्टर वाइज, उसके बाद आपको लास्ट में लगभग छः सात टेस्ट कंप्लीट सिलेबस टेस्ट होता है। जो इसमें अगर हम क्वेश्चन के लेवल की बात करें कि इस टेस्ट, इस, इस टेस्ट सीरीज में जो क्वेश्चन का लेवल कैसा होता है, तो इसमें देखिए जो क्वेश्चन का लेवल होता है <clears throat> वह कुछ क्वेश्चन होते हैं जो नॉर्मल भी होते हैं और कुछ क्वेश्चन होते हैं जो काफ़ी टफ होते हैं। चाहे आप केमिस्ट्री की बात करें, चाहे फिजिक्स की बात करें, चाहे बायोलॉजी की बात करें, हर को लगभग फोर्टी फाइव क्वेश्चन में से इसमें से लगभग ट्वेंटी परसेंट क्वेश्चन जो काफ़ी मतलब स्टैंडर्ड क्वेश्चन होते हैं ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज में, AIATS में। और कुछ क्वेश्चन जो normal N C E R T based होते हैं, इसमें कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन ज़्यादा होते हैं, काफ़ी हाई लेवल के होते हैं। तो इसमें से जो क्वेश्चन आपको दिख रहे होंगे वो काफ़ी टफ हैं। उसके बाद अगर हम इसमें जो केमिस्ट्री आती है वो भी काफ़ी टफ होता है, कुछ क्वेश्चन छोड़ के। उसके बाद जो बायोलॉजी होता है, बायोलॉजी भी कुछ क्वेश्चन लगभग बायोलॉजी कह सकते हैं, इसमें से सिक्स टू सेवेंटी परसेंट जो क्वेश्चन होते हैं वो एन सी ई आर टी से होता है, लेकिन लगभग बाकी ट्वेंटी थर्टी परसेंट जो क्वेश्चन होते हैं इसमें वो बाहर से होता है, उनके नोट से होता है, उनके मॉड्यूल से होता है। तो ये इसमें जो एक नॉर्मल बच्चा परफॉर्म करता है उसका जो मार्क्स आते हैं टेस्ट में वो साढ़े पाँच सौ छः सौ के बीच में आता है। और जो भी बच्चा इस टेस्ट को दे रहा है, अगर उसके नंबर साढ़े पाँच सौ, छः सौ और पाँच सौ प्लस है तो मतलब वो एक एवरेज बच्चा है, वह नीट को क्लियर कर सकता है, क्रैक कर सकता है और नीट में अच्छा परफॉर्म कर सकता है। तो हमने बात कर लिया AIATS के बारे में।
अब जो दूसरा टेस्ट होता है उसे NBTS बोलते हैं, NCERT based test series. यह टेस्ट सबसे सरल होता है जो कि हर बच्चा देता है कोचिंग में, जो भी ये उन्हीं के लिए होता है जो कोचिंग में पढ़ते हैं बच्चे। NBTS NCERT based test series. इसमें क्या होता है कि जो भी क्वेश्चन, हर एक क्वेश्चन जो होता है वह NCERT के ही, NCERT से ही रहता है, NCERT के लाइन से रहता है, NCERT के एग्जाम्पल से रहता है, NCERT के एक्सरसाइज से रहता है। हर क्वेश्चन आपको NCERT से मिल जाएगा बेसिक लेवल से। इस टेस्ट सीरीज से फ़ायदा ये होता है कि आपका जो NCERT होता है वो कंप्लीट आप रिवाइज कर पाते हैं एक बार, चाहे वो फिजिक्स का हो, चाहे केमिस्ट्री का हो, चाहे बायोलॉजी का हो, हर क्वेश्चन आपका NCERT से रहता है। आप लोग देख सकते हैं एकदम इसमें बेसिक से स्टैंडर्ड क्वेश्चन तक ले जाता है और मैक्सिमम क्वेश्चन सरल ही होते हैं। अगर एवरेज है पढ़ाई में तो आप इसमें लगभग छः सौ, साढ़े छः सौ प्लस अच्छे से परफॉर्म कर पाएंगे। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं सब कुछ जो क्वेश्चन है यहाँ पर सब नॉर्मल ही हैं, एक एक लाइन, दो दो लाइन के। उसके बाद फिर NCERT की, एन सी हर क्वेश्चन इसमें NCERT से ही है। कुछ थ्योरी भी होते हैं, कुछ कॉन्सेप्चुअल भी होते हैं, उसके बाद न्यूमेरिकल हैं, सब है। उसके बाद NCERT के डायग्राम से जो क्वेश्चन बनते हैं वो भी है। उसके बाद केमिस्ट्री की बात करें, इसमें केमिस्ट्री भी NCERT के लाइन से है, हर क्वेश्चन NCERT से, इसमें कोई भी सिलेबस, कोई भी क्वेश्चन NCERT के बाहर से नहीं होता है। ये देखिए आपका ये F T, N B T S है, NBTS diagram वाला हो गया। उसके बाद फिर जो मिलान, मिलान वाले क्वेश्चन आते हैं, उसके बाद जो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन आते हैं किसमें कितने सही हैं, तो आपका बहुत अच्छे से परफॉर्म इसमें आपका रिवीजन हो जाता है और प्रैक्टिस हो जाती है। जैसे कि आजकल जो ट्रेंड आए हमारे एग्जाम में आता है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन दिए हैं, मिलान वाला क्वेश्चन दिया है भर भर के, स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन है इसमें। इसके बाद फिर यहाँ पर मिलान वाला है, फिर स्टेटमेंट वाला है, मतलब डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन है। इस टेस्ट सीरीज से आपका मतलब पूरा लगभग कुछ तैयार हो जाता है, पूरा बायोलॉजी आपका रिवाइज हो जाता है। और बायोलॉजी क्या हर सब्जेक्ट आपका अच्छे से रिवाइज होता है। तो दूसरा टेस्ट हो गया NBTS। अब जो तीसरा टेस्ट होता है वह होता है FTS, fortnightly test series. जो FTS होता है ये एवरेज बच्चों के लिए होता है। FTS जब पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाता है तब लास्ट के तीन चार महीनों में जो आकाश कोचिंग इसको लॉन्च करता है और उसमें कुछ टेस्ट जो हो गए चैप्टर वाइज लेता है, उसके बाद फिर धीरे धीरे कंप्लीट टेस्ट लेता है। जो FTS का लेवल होता है वो भी मॉडरेट ही रहता है, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा टफ होता है। हाँ, कुछ चैप्टर्स कुछ टेस्ट होते हैं जो कि काफ़ी हार्ड होता है, वो लोग टेस्ट करने के लिए रखते हैं कि बच्चा कितना अच्छा मतलब कितना उसका तैयारी है, लेकिन ऐसा नहीं कि टफ होता है। इसमें भी मीडियम में क्वेश्चन आते हैं, कुछ क्वेश्चन NCERT से बाहर रहते हैं, कुछ क्वेश्चन NCERT से ही रहते हैं, और इससे आपका अच्छा खासा प्रैक्टिस हो जाता है, आपका टाइम मैनेजमेंट हो जाता है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर जो क्वेश्चन दिए हैं इसमें, जैसे वर्क पावर एनर्जी का है, बेसिक नॉर्मल क्वेश्चन है, कुछ कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन इसमें भी हैं, डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन है, जैसे कि आजकल ट्रेंड हमारे नीट एग्जाम में आता है। उसके बाद केमिस्ट्री भी कुछ लगभग केमिस्ट्री की बात करें तो लगभग seventy to eighty percent N C E R T से रहता है, और कुछ जो बाहर से मतलब जिससे कि आप नेट में अच्छा परफॉर्म कर पाएँ, टेक्निकल रहते हैं कुछ क्वेश्चन, कुछ क्वेश्चन जो भी जो इनका देखिए जैसे कि यहाँ पर है जो इनका रिजल्ट आता है, आंसर आता है वह नियर बाई होता है आर आर स्क्वायर, तो हम लोग गलती कर देते हैं, तो इससे आपका अच्छे से प्रैक्टिस हो पाएगा। इसमें इसमें भी मैक्सिमम क्वेश्चन एन से रहते हैं। अगर हम इस एफ टी एस की बायोलॉजी की बात करें तो बायोलॉजी भी आपका एन सी आर टी से रहता है। और जो इसका पैटर्न है सबसे बढ़िया जो आकाश कोचिंग का ये है कि वो लोग जो पैटर्न रखते हैं टेस्ट का वो मतलब एकदम प्रिसाइज रखते हैं, जैसे कि नीट में आता है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर से नीट में मैचिंग वाला भर भर के आजकल दे रहा है, तो यहाँ पर मैचिंग वाला है, स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन आपका देता है। तो यहाँ पर स्टेटमेंट वाले ये मैचिंग वाला हो गया, डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन, स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन आपका सब कुछ दे रहा है इसमें। तो आपका अच्छा खासा प्रैक्टिस इससे भी हो जाएगा एफ टी एस। तो अगर आप लोग लास्ट के दो तीन महीनों में आप लोग F T S test series join करना चाहते हैं तो ज्वाइन कर लीजिए, लिए बेनिफिशियल रहेगा, आपके लिए अच्छा साबित होगा। अब हम बात करते हैं लास्ट का जो होता है सी एस टी। अब देखो यार सी एस टी जो होता है आकाश, जो आकाश कोचिंग है सी एस टी उन बच्चों के लिए देता है जो बच्चे टेस्ट में 600 एबो परफॉर्म करते हैं। उनके टेस्ट में जो बच्चा 600 प्लस लाता है वह उनके लिए सी एस टी लॉन्च करता है, कंप्लीट सिलेबस टेस्ट। इसमें जो क्वेश्चन का लेवल होता है वो काफ़ी टफ होता है, कुछ ही क्वेश्चन नॉर्मल होते हैं, बाकी क्वेश्चन स्टैंडर्ड होते हैं। तो सी एस टी लगभग नॉर्मल एवरेज बच्चों के लिए मैं सी एस टी नहीं सजेस्ट करूँगा, लेकिन अगर आप लगाना चाहें तो सी एस टी लगा सकते हैं अगर आपकी अच्छी खासी तैयारी है। क्योंकि ऐसा होता है ना कभी कभी हम लोग अगर तैयारी एवरेज रहती है लेकिन हम लोग सोचते हैं कि बहुत ज़्यादा टफ क्वेश्चन लगाएं, उससे क्या होता है हमारा जो कॉन्फिडेंस लेवल होता है वो डाउन हो जाता है, तो हम मेन टेस्ट में अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाते हैं, तो हम डिप्रेस हो जाते हैं, टेंशन ले लेते हैं कि हमारा नहीं हो रहा है। इसलिए आप लोग उसी ऐसा ही क्वेश्चन लगाइए जो कि नीट में आए। तो सी एस टी में ऐसा नहीं कि सी एस टी के जो क्वेश्चन है वो नीट में आते हैं, ये तो केवल प्रैक्टिस के लिए लोग कोचिंग देते हैं, वो भी उन बच्चों के लिए जो कि अच्छा परफॉर्म करते हैं, जिनका पहले से ही 600 प्लस उनके टेस्ट में आ रहा है। क्योंकि आप लोग देख सकते हैं यहाँ से स्टार्टिंग से ही जो क्वेश्चन है सब इंटीग्रेशन है सब यहाँ पर सब स्टार्टिंग से इनका जो पैटर्न है हाई है, बहुत हाई होता है। इस क्वेश्चन में सब काफ़ी टफ क्वेश्चन इसमें होते हैं। केमिस्ट्री में भी सब आउट ऑफ सिलेबस होता है लगभग क्वेश्चन। अगर बायोलॉजी की बात करें तो बायोलॉजी में आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन देते हैं लोग। जैसे कि मैं ये सब टेस्ट दिया था, यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी क्वेश्चन आउट ऑफ सिलेबस रहते हैं। तो सी एस टी में अगर अगर आप काफ़ी अच्छे बच्चे हैं, आपका मतलब नॉर्मल एवरेज टेस्ट 600 प्लस आता है टेस्ट में, तो आप इसको दे सकते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोग को आकाश के सभी टेस्ट सीरीज़ के बारे में बता दिया और ये भी बता दिया कि आप लोगों को कौन सा टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करना चाहिए और कौन सा टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन देना देना चाहिए आप लोग के लिए। तो अगर आप नॉर्मल बच्चे हैं तो आप aiats ज़रूर दीजिए, aiats, उसके बाद एफ टी एस भी दे दीजिए। और सी एस टी अगर आप थोड़ा एवरेज बच्चों से अलग हैं, ऊपर हैं, आपका अच्छा परफॉर्म हो रहा है, आपको सब कुछ तैयार है, तो आप लोग सी एस टी भी दे सकते हैं, जो कि इंटेंसिव प्रोग्राम जो कि आकाश द्वारा होता है।
अगर आप ऑनलाइन लेना चाहें तो आकाश की वेबसाइट पर जाकर इसको ले सकते हैं। बाकी अगर आपके पास पैसे नहीं है तो आप लोग आप का जानते हैं कि टेलीग्राम पे सब कुछ अवेलेबल है, तो आप लोग वहाँ से इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।